नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बाल फिल्म महोत्सव 2023 की आज से हुई शुरुआत। Bihar के नवनियुक्त शिक्षकों के प्रमाण पत्रों का होगा वेरिफिकेशन। Bigg Boss 17 में Ankita को फिर आई Sushant Singh Rajput की याद। सिवान की यूसरा फातिमा का इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स 2023 में नाम दर्ज। ऑस्ट्रेलियाई कप्तान ने ग्लेन मैक्सवेल के महानतम वनडे पारी का किया खुलासा। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। बाल फिल्म महोत्सव 2023 की आज से हुई शुरुआत। आज से यानी कि 8 नवंबर से Bihar में बाल फिल्म महोत्सव की शुरुआत हो गई है। बता दें कि यह महोत्सव दो दिवसीय यानी कि आज और कल यानी कि 9 नवंबर को है। इस बारे में Bihar सरकार के कला संस्कृति एवं युवा विभाग के द्वारा आईपीआरडी पर एक पोस्ट शेयर कर यह जानकारी दी गई है, जिसके तहत इस बाल फिल्म महोत्सव 2023 का उद्घाटन समारोह आज आयोजित किया गया, जिसमें मुख्य अतिथि सह उद्घाटनकर्ता के रूप में कला संस्कृति एवं युवा विभाग के मंत्री जितेंद्र कुमार राय, Bihar संग्रहालय में महानिदेशक अंजनी कुमार और कला संस्कृति एवं युवा विभाग के अपर मुख्य सचिव हरजोत कौर बम्हरा शामिल रहे। बता दें कि यह महोत्सव Bihar संग्रहालय बेली रोड Patna में आयोजित किया गया है। अपने आपत्तिजनक बयान पर CM Nitish ने मांगी माफी। बीते दिन मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा Bihar विधानसभा में लड़कियों को शिक्षित करने की जनसंख्या नियंत्रण पर पड़ने वाले सकारात्मक प्रभाव के बारे में बात करते हुए कुछ आपत्तिजनक बातें कही गई, जिसका पक्ष विपक्ष की महिला के द्वारा महिला विधायकों के द्वारा जमकर विरोध किया गया। ऐसे में आज Bihar विधानसभा के शीतकालीन सत्र के तीसरे दिन मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा अपने द्वारा दिए गए उस बयान पर सभी से माफी मांगी गई। उन्होंने कहा कि हम महिलाओं की शिक्षा पर जोर देते हैं, अगर मेरी किसी बात से तकलीफ हुई है तो अपने शब्द वापस लेता हूं, मैं अपनी खुद निंदा करता हूं, मैं न सिर्फ शर्म कर रहा हूं बल्कि दुख भी प्रकट कर रहा हूं। Nitish kumar ने कहा, अगर हमने कोई बात कही और इस पर इतनी निंदा हो रही है तो हम अपने शब्दों को वापस लेते हैं। हमने तो यूं ही कह दिया था, अगर मेरा बात कहना गलत था तो मैं अपनी बात वापस लेता हूँ, अगर कोई मेरी निंदा करता है तो मैं उनका अभिनंदन करता हूँ। Bihar की बेटी Durga Singh ने under-18 दौड़ में जीता स्वर्ण पदक। Bihar की बेटी Durga Singh के द्वारा तमिलनाडु के कोयम्बटूर में 7 से 9 नवंबर तक चल रहे 38वें नेशनल जूनियर एथलेटिक्स चैंपियनशिप 2023 में under-18 आयु वर्ग में 1500 मीटर दौड़ प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीतकर राज्य का नाम रोशन करने का काम किया है। बता दें कि इस बात की जानकारी Bihar राज्य खेल प्राधिकरण के महानिदेशक सह मुख्य कार्यकारी अधिकारी रविंद्रन संकरन के द्वारा दी गई है। उन्होंने बताया कि Durga Singh के द्वारा यह उपलब्धि हासिल करना बहुत ही गर्व की बात है। बता दें कि Durga Singh के द्वारा स्वर्ण पदक जीतने पर Bihar के कला संस्कृति एवं युवा विभाग के मंत्री जितेंद्र कुमार राय, अपर मुख्य सचिव हरजीत कौर बम्हरा, Bihar राज्य खेल प्राधिकरण के महानिदेशक सह मुख्य कार्यकारी अधिकारी रविंद्रन संकरन तथा निदेशक सह सचिव पंकज राज के द्वारा उन्हें बधाई एवं शुभकामनाएं दी गई हैं।
Bihar के आठ डीटीओ को मिला एक एक जिला का अतिरिक्त प्रभार। Bihar सरकार के परिवहन विभाग के द्वारा अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि Bihar के आठ जिला परिवहन पदाधिकारी को अतिरिक्त प्रभार में एक एक जिला दिया गया है, जिसमें लखीसराय के जिला परिवहन पदाधिकारी मोहम्मद जियाउल्लाह को अतिरिक्त प्रभार के रूप में शेखपुरा दिया गया है। तो वहीं वैशाली के जिला परिवहन पदाधिकारी धीरेन्द्र कुमार को समस्तीपुर, बक्सर के जिला परिवहन पदाधिकारी संजय कुमार को भोजपुर, मुंगेर के जिला परिवहन पदाधिकारी सुरेंद्र कुमार अलबेला को बेगूसराय, मधुबनी के जिला परिवहन पदाधिकारी शशि शेखरम को दरभंगा, नालंदा के जिला परिवहन पदाधिकारी अनिल कुमार दास को नवादा, सिवान के जिला परिवहन पदाधिकारी कुमार विवेकानंद को गोपालगंज और सुपौल के जिला परिवहन पदाधिकारी मोहम्मद मंजूर आलम को खगड़िया जिले का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। Bigg Boss 17 में Ankita को फिर आई Sushant Singh Rajput की याद। Bigg Boss 17 में 7 नवंबर को दिखाए गए एपिसोड में एक बार फिर से Ankita लोखंडे के द्वारा Bihar के लाल बॉलीवुड एक्टर दिवंगत Sushant Singh Rajput को याद किया गया। दरअसल Ankita ने अभिषेक कुमार के साथ गार्डन एरिया में बैठकर बातचीत करने के दौरान कहा कि जब आप पैंट पहनकर और बिना शर्ट के घूमते हैं तो आप मुझे सुशांत की याद दिलाते हैं। वो ऐसा ही था, जिस पर अभिषेक की ओर से जवाब देते हुए कहा गया कि हमारी जर्नी एक जैसी होती है, जिस पर Ankita कहती हैं कि वो अग्रेसिव नहीं था, उसे कभी गुस्सा नहीं आता था। सुशांत बहुत शांत स्वभाव का था, उन्होंने अलग के लेवल की मेहनत की, वह बहुत इमोशनल था। हालांकि अब आप इतने डिटेल्स के बारे में जानते हो तो थोड़ा उतार चढ़ाव आप पर प्रभाव डालता है। मैं बहुत भाग्यशाली हूँ। उन्होंने कहा कि मुझे उसके बारे में बात करना अच्छा लगता है, प्राउड फील होता है, फैमिलियर गुड। विकी भी सुशांत का अच्छा दोस्त था, उसके जाने के बाद विकी काफी सपोर्टिव था। अगर वह सपोर्टिव नहीं होते तो मैं कुछ नहीं कर पाती। Bihar के नवनियुक्त शिक्षकों के प्रमाण पत्रों का होगा वेरिफिकेशन। बीते दिन Bihar सरकार के शिक्षा विभाग के निदेशक कन्हैया प्रसाद श्रीवास्तव के द्वारा राज्य के सभी जिला शिक्षा अधिकारी को आदेश जारी कर यह जानकारी दी गई है कि राज्य में एक लाख बीस हजार नवनियुक्त शिक्षकों के प्रमाण पत्रों का सत्यापन किया जाएगा। ऐसे में इस काम को बिना देरी किए गए शुरू कर दिया जाए। बता दें कि उनके द्वारा कहा गया कि Bihar राज्य विद्यालय अध्यापक नियुक्ति नियमावली 2023 के आलोक में इन शिक्षकों के प्रमाण पत्रों का सत्यापन कराया जाना आवश्यक है। मालूम हो कि नए शिक्षकों को तत्काल गाँव के स्कूलों में भेजकर सेवा लेने का निर्देश जिलों को दिया गया है। वहीं इस आलोक में जिलों के द्वारा कोई कार्रवाई नहीं की गई है। Bihar में बढ़ रहा वायु प्रदूषण, एक्शन में नगर निगम। Bihar की राजधानी Patna समेत राज्य के कई जिलों में वायु प्रदूषण में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। बता दें कि कई जिलों में एक्यूआई यानी कि एयर क्वालिटी इंडेक्स 200 से 300 तक रिकॉर्ड किया गया है। इन परिस्थिति को देखते हुए नगर निगम भी सख्त हो गई है। बता दें कि नगर निगम की ओर से 25 टीमों को तैयार किया गया है जो भवन पर नगर निगम पेनल्टी लगाने का काम करेंगे, जिनके द्वारा बायलॉज का उल्लंघन किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि नगर निगम की ओर से आदेश दिया गया है कि भवन निर्माण के दौरान हरे रंग के कपड़े का इस्तेमाल किया जाए और साथ ही सड़कों से भवन निर्माण की सामग्री भी हटा ली जाए। वहीं अब भवन के निर्माण के दौरान नियमों का उल्लंघन करने पर जुर्माना वसूला जाएगा।
Diwali में Delhi से Patna आने वाले बसों में सीटें उपलब्ध। त्योहारों के दौरान यात्रा करने में लोगों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है। एक तरफ जहां ट्रेन की टिकटें फुल हो गई हैं तो वहीं दूसरी ओर हवाई किराया आसमान छू रहा है। ऐसे में अब लोगों को एकमात्र सहारा बस रह गया है। बता दें कि Diwali में देश की राजधानी Delhi से Bihar की राजधानी Patna आने के लिए काफी सीटें बची हुई हैं। मालूम हो कि सभी बसों में दस नवंबर के आसपास अब भी साठ से सत्तर प्रतिशत सीटें उपलब्ध है। Delhi के आनंद विहार से पाटलिपुत्र बस टर्मिनल के लिए बसें चल रही हैं। बता दें कि Delhi से शाम पाँच बजे दो बसें, शाम सात बजे एक बस और साढ़े तीन बजे एक बस आती है। ये सभी बसें बीस से बाईस घंटे में सफर को पूरा कर लेती है। इन बसों का अधिकतम किराया स्लीपर का पैंतालीस सौ रुपया है। Patna के गंगा घाटों पर शाम में चलेगा Laser show. स्वच्छता सर्वे 2023 के तहत Bihar की राजधानी Patna के गंगा घाटों को स्वच्छ और सुंदर बनाया गया है। वहीं अब इन घाटों पर रात में नगर निगम के द्वारा Laser show भी दिखाया जाएगा। इसके लिए मशीन रहेगी और चलते हुए नाव से Laser show को दिखाया जाएगा। बता दें इस Laser show का नगर निगम की ओर से ट्रायल भी किया गया। इस Laser show को गंगा किनारे सभी प्रमुख घाटों पर शाम को चलाया जाएगा। मालूम हो कि देश भर में गंगा किनारे के शहरों में Patna को बेहतर रैंक दिलाने के लिए इस तरह की गतिविधियां की जा रही हैं। वहीं इस Laser show का मकसद लोगों तक स्वच्छता का संदेश पहुंचाना है। बता दें कि Patna में गंगा नदी के किनारे कई तरह की गतिविधियां भी कराई जा रही हैं। Sainik School में एडमिशन पाने का सुनहरा मौका। अगर आप भी उन अभिभावकों में से हैं जो अपने बच्चों को Sainik School में पढ़ाने की इच्छा रखते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि इन स्कूलों में नामांकन लेने के लिए अखिल भारतीय Sainik School प्रवेश परीक्षा यानी कि ए I S S E E उत्तीर्ण करना होगा। मालूम हो कि यह परीक्षा एन टी ए यानी कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी के द्वारा इक्कीस जनवरी दो हज़ार चौबीस को आयोजित करवाई जाने वाली है। वहीं इस परीक्षा में भाग लेने के लिए आवेदन की प्रक्रिया की शुरुआत सात नवंबर से हो चुकी है और आवेदन करने की अंतिम तारीख सोलह दिसंबर शाम पाँच बजे तक निर्धारित की गई है। इच्छुक उम्मीदवार आवेदन करने के लिए A I S S E E की आधिकारिक website exams dot N T A dot A C dot in slash A I S S E E slash पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। मालूम हो कि इस परीक्षा के माध्यम से कक्षा छह और कक्षा नौ में प्रवेश लिया जा सकता है। सिवान की यूसरा फातिमा का इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड 2023 में नाम दर्ज। Bihar के सिवान जिले के बड़हरिया प्रखंड के तेतहली गांव की बेटी यूसरा फातिमा का नाम इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स 2023 में दर्ज हो चुका है। दरअसल यूसरा फातिमा जो कि केवल 15 साल 6 महीने की है, उनके द्वारा चार काव्य लिखकर इतिहास रच दिया गया है और इसी के साथ ये ऐसा करने वाली पहली लड़की बन गई है। मालूम हो कि यूसरा फातिमा जब 12 वर्ष की थी तब इनके द्वारा अपना पहला काव्य लिखा गया था। बता दें कि यूसरा फातिमा को उनकी सफलता पर इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स के डॉक्टर विश्वरूपम चौधरी के द्वारा ऑनलाइन सम्मानित किया गया है। वहीं अब यूसरा फातिमा कुछ ऐसे रिकॉर्ड्स बनाने की सोच रही हैं जिसे कोई तोड़ ना सके।
आंगनवाड़ी सेविका के प्रदर्शन को लेकर प्रशासन अलर्ट। Bihar की राजधानी Patna में आंगनवाड़ी सेविका के द्वारा अपने पांच सूत्री मांगों को लेकर Bihar विधानसभा के बाहर जमकर राज्य सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया गया था। इस दौरान उन पर पुलिस की ओर से वाटर कैनन का भी इस्तेमाल किया गया था। वहीं आज यानी कि 8 नवंबर को भी सुबह 9 बजे से ही डाक बंगला चौराहे पर आंगनवाड़ी सेविका के द्वारा प्रदर्शन किया गया। इसके साथ ही महिलाएं लगातार विधानसभा का घेराव करने की कोशिश कर रही हैं। वहीं इस परिस्थिति को देखते हुए आज प्रशासन पहले से ही अलर्ट मोड में है और Patna के मुख्य चौक चौराहों पर प्रशासन की तैनाती है। Bihar विधानसभा के आसपास के एरिया में भी जगह जगह पुलिस फोर्स तैनात है ताकि आज कोई भी आंगनवाड़ी सेविका Bihar विधानसभा के पास प्रदर्शन न कर सके। Bihar में आरक्षण की सीमा बढ़ाने के पक्ष में सम्राट चौधरी का बयान। बीते दिन Nitish सरकार के द्वारा आरक्षण कोटा बढ़ाने का फैसला लिया गया। वहीं अब इस पर बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष सम्राट चौधरी के द्वारा कहा गया कि जब Bihar में एनडीए की सरकार थी उस दौरान ही जातीय सर्वेक्षण पर काम शुरू कर दिया गया था। उन्होंने कहा कि हम लोग हमेशा आरक्षण के समर्थक में रहे हैं। बीजेपी के द्वारा ही आरक्षण कोटा बढ़ाने का सुझाव दिया गया था। आरक्षण पर केंद्र की बीपी सिंह की सरकार और Bihar की कर्पूरी ठाकुर सरकार को भी हमारी पार्टी बीजेपी की ओर से समर्थन दिया गया था। हम हमेशा से ही आरक्षण के समर्थक रहे हैं। उन्होंने कहा कि हम चाहते हैं कि निकाय और पंचायत में भी आरक्षण का कोटा बढ़ाया जाए। ऑस्ट्रेलियाई कप्तान ने ग्लेन मैक्सवेल के महानतम वनडे पारी का किया खुलासा। बीते दिन विश्व कप 2023 के उनतालीसवें मुकाबले में मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम पर अफगानिस्तान के खिलाफ खेलते हुए दर्द से जूझ रहे ग्लेन मैक्सवेल के द्वारा 128 गेंदों में 21 चौके और 10 छक्के की मदद से नाबाद 201 रन बनाए गए। वहीं ग्लेन मैक्सवेल के इस महानतम वनडे पारी का खुलासा करते हुए ऑस्ट्रेलियाई कप्तान पैट कमिंस के द्वारा कहा गया कि मुझे लगा था कि वो मैदान के बाहर चले जाएंगे। हाँ, हमारे पास न्यू साउथ वेल्स के दो बल्लेबाज बल्लेबाजी करने के लिए शेष थे, वो कतार में थे, वो भी अपने मौके की तार में थे, मगर हाँ, मेरे ख्याल से जंपा तीन बार आकर लौट गए। मैक्सवेल अपनी पारी जारी रखना चाहते थे। उन्होंने कहा कि मैक्सवेल की पारी को विस्तृत नहीं किया जा सकता है, यह बेशकीमती थी, जीत शानदार रही, क्रिकेट के लिए शानदार चीज हुई। यह उन दिनों में से एक है जब लोग कहेंगे कि हाँ, हम इस मैच में स्टेडियम में मौजूद थे। जानिए आज Bihar में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। Bihar में आज यानी बुधवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी Patna में आज पेट्रोल एक सौ आठ दशमलव एक दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव आठ छह रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ आठ रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव सात शून्य रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव पाँच सात रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव दो छह रुपए प्रति लीटर मिल रहा। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव आठ चार रुपए और डीजल कीमत चौरानवे दशमलव पाँच सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव छह एक रुपए और डीजल कीमत पंचानवे दशमलव तीन एक रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि Bihar में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव नौ शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल पंचानवे दशमलव छह शून्य रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। अब बढ़ते हैं आज के पांच सवाल की ओर। हमारा पहला सवाल जिला परिवहन पदाधिकारी संजय कुमार को अतिरिक्त प्रभार के रूप में कौन सा जिला दिया गया है?
बक्सर के है।
Option A Bhojpur, option B Munger, option C Samastipur, option D Sheikhpura.
इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए भोजपुर। अगला सवाल, बाल फिल्म महोत्सव 2023 कहां आयोजित किया गया है? ऑप्शन ए Patna Taramandal, option B Patna संग्रहालय, ऑप्शन सी Bihar संग्रहालय, ऑप्शन डी संजय गांधी जैविक उद्यान। इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी Bihar संग्रहालय। अगला सवाल, ग्लेन मैक्सवेल ने कितने गेंदों में 201 रन बनाए? Option A 150, option B 128, option C 130, option D 135। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 128। अगला सवाल, अखिल भारतीय Sainik School प्रवेश परीक्षा के लिए आवेदन करने की अंतिम तारीख क्या है? ऑप्शन ए 15 दिसंबर, ऑप्शन बी 16 दिसंबर, ऑप्शन सी 17 दिसंबर, ऑप्शन डी 13 दिसंबर। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 16 दिसंबर। अगला सवाल, इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स 2023 में यूसरा फातिमा का नाम कितने काव्य लिखने के कारण दर्ज हुआ है? ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी आठ, ऑप्शन सी पांच, ऑप्शन डी चार। इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी चार। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है नन्नू गोलू कुमार, गौरी शंकर, रवि कुमार राम, मदन कुमार मोहित, अनवर करीम खान, रंजीत मिश्रा, अभिषेक कुमार, चंदन कुमार, अभिरंजन कुमार, नौशद अंसारी, जैसिका गुप्ता, मनोज तिवारी, मोहम्मद फहीम, ऋषिकेश शाह सिटू। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में त्योहार को लेकर कैसा माहौल है? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देखना चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।